हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे channel AKC recipes में बहुत बहुत स्वागत है।
जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं कच्चे आम का शरबत। हम बनाएंगे अगली मानी बहुत ही टेस्टी आम का शरबत है, झटपट बनने वाला है, इंस्टेंट है, नहीं इसे हम उबालेंगे, सिर्फ कच्चे आम का इसे हम बनाएंगे। तो चलिए इसे हम बनाते हैं। तो ये देखिए मैंने दो कच्चे आम ले लिए हैं, यह काफ़ी टाइट आम है। इसी तरह के कच्चे और टाइट आम हमने लेने हैं, एकदम से टाइट। आप देखिए सिर्फ दो आम से हम बनाने वाले ये शरबत। तो इस तरह से इसे हम पहले इसके नाके को काट देंगे, जो ऊपर का जो हिस्सा है ना इसे इस तरह से हम निकाल देंगे और दोनों आम को हम अच्छे से छील लेंगे। ग्रीन पार्ट को हमें हटा देना अच्छे से। ये देखिए मैंने ग्रीन पार्ट को हटा दिया। इस तरह से हम दूसरे आम को भी छील लेंगे। अब इसके छिलके को हटा देंगे हम और इस तरह से इसे हम पीसेस में कर लेंगे। गुठली को हमें हटाना है, तो इस तरह से साइड्स में भी जो लगे हुए ना सभी को हम निकाल लेंगे अच्छे से। तो ये देखिए मैंने किनारे को भी निकाल लिया अच्छे से, बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। आप जितनी अच्छे से निकाल सके सभी को निकाल लें और गुठली को साइड में रखते हैं, क्योंकि गुठली का कोई यूज़ नहीं है, गुठली हमें हटा देनी है। अब इस तरह से हम इसे पीसेस में निकाल लेंगे। ये देखिए छोटी छोटी पीस कर रही हूँ ना, आप भी इसी तरह से छोटी छोटी पीस कर लीजिएगा। अब देखिए यहाँ पे मैंने एक जार ले लिया है, इस जार में हम सभी आम को डाल देंगे। मैंने पहले भी बताया था आपको, हमें उबालना नहीं है, सिर्फ इसे हम पीसेंगे। तो इसके लिए देखिए मैंने ले ली थोड़ी सी पुदीना पत्ती, लगभग हाफ कप ये पुदीना पत्ती है, फ्रेश पुदीना पत्ती आप लीजिएगा, मिंट लीव्स। अब यहाँ पे लगभग वन बाई फोर्थ कप मैं डाल दूँगी चीनी। चीनी देखिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम बेसी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत कोई थोड़ा लाइट चीनी पसंद करते हैं, कोई थोड़ा ज़्यादा पीना मीठा पसंद करते हैं, तो उस हिसाब से आप कम बेसी कर लें। अब यहाँ पे मैंने हाफ चम्मच डाल दिया है काला नमक और हाफ चम्मच डाला हुआ है भुना हुआ पिसा हुआ जीरा, वन बाई फोर टीस्पून यहाँ पे मैंने डाला है गोल की पाउडर, ब्लैक पेपर, और यहाँ पे मैंने लगभग डाल दिया वन बाई फोर्थ कप पानी, क्योंकि इसे अभी हमें पीसना है ना तो पानी डालना थोड़ा ज़रूरी है। इसका एक महीन पेस्ट जैसा हम बना लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे थोड़ी सी दो चम्मच लगभग धनिया की पत्ती भी डाल सकते थे, लेकिन मुझे ये फ्लेवर इसका बहुत पसंद है, इसलिए मैं इस तरह से बना रही हूँ। तो अब इसे हम महीन पेस्ट कर लेंगे।
बहुत ही आसान तरीका है, गैस की ज़रूरत भी नहीं हमें इसमें, बस आसान तरीके से आप इसे बहुत बिना झंझट के तुरंत से इसे झटपट बना सकते हैं। कोई भी आपके घर में आ जाए, बस दो आम से बहुत ही अच्छी ड्रिंक घर में तुरंत से और ढेर सारी बनती है। आप देखिए बहुत सारा शरबत बन के सिर्फ दो आम से बन के तैयार हो जाता है। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया, एकदम महीन मैंने पीसा इसे। अब एक बाउल में इसे हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब बस कुछ नहीं, इसमें हम ठंडा पानी डालेंगे। तो एक लीटर मैं ठंडा पानी डाल रही हूँ और कुछ नहीं मिलाएंगे, सिर्फ आइस मिलाएंगे, क्योंकि हमने जो फ्लेवर पहले डाला ना, जो मसाले वो सफिशिएंट थे। तो इस तरह से हमारा ठंडा ठंडा शरबत बनके तैयार हो चुका है कच्चे आम का। इसमें थोड़ी सी अब हम आइस डाल देंगे। अब इसे ग्लास में हम सर्व करेंगे। तो इस तरह से हमारा ठंडा ठंडा शरबत बनके तैयार है। कच्चे आम का शरबत है, आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। दो आम में आपके बहुत सारे शरबत बनके तैयार हो जाते हैं और सबसे अच्छी बात है झटपट बनने वाला है, हमें गैस की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। हम बिना बिना किसी झंझट के इसे बहुत आसानी से तुरंत से बना के सर्व कर सकते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें।